नमस्कार, मैं Sunil Dang. साथियों, आज बात करेंगे कोरोना वायरस का न्यूज़पेपर इंडस्ट्री पर असर। 25 मार्च को जब कंप्लीट लॉकडाउन का ऐलान हो गया तो कहीं से एक खबर चल पड़ी कि newspaper के ऊपर भी कोरोना है। इसके बाद में पाठक विचलित हो गए। उन्होंने लगातार फ़ोन करके अपने हॉकर्स को कहा, हमें newspaper नहीं चाहिए। ये सुनने के बाद में हॉकर्स भी परेशान हो गए कि हम क्या कोरोना बांट रहे हैं। लाजमी है कि उन्होंने भी अपने कदम पीछे खींच लिए। बहुत सारे newspapers के ऑर्गेनाइजेशन ने इंडिविजुअली और कलेक्टिवली कई वीडियोस डाले तो जाकर थोड़ी सी धुंध हटी, लेकिन धुंध हटने तक समय बहुत जा चुका था। लगभग 90 परसेंट प्रसारण कम हो गया, यानी सर्कुलेशन में 90 परसेंट की डिप कभी 100 साल में भी नहीं देखी गई थी। जो newspaper 14-14 लाख छपते थे वो एक एक लाख छप रहे थे, और जो डेढ़ लाख के साथ में अपने स्टेट में नंबर एक था वह पंद्रह हज़ार और आज की डेट में पाँच हज़ार छाप रहा है। Vernacular Press का तो हाल बुरा था कि वह तो कहीं जगह पर नज़र भी नहीं आ रही, और अगर इक्का दुक्का नज़र भी आ रही है तो उसकी बिक्री ना के बराबर है। ये सब अगर हाल इंडस्ट्री का है, बड़े प्लेयर्स का, तो स्मॉल, मीडियम, टाउन या डिस्ट्रिक्ट लेवल के अखबारों का क्या हाल होगा। इन सब ने तो अपने ऑफिसेस को लॉकडाउन के साथ साथ बंद कर दिया। उनका ये सोचना था कि जब हॉकर्स नहीं होंगे, मशीन पे छापने वाला नहीं होगा, तो हम किसके लिए खबर को छापेंगे। सो रद्दी बनाने से अच्छा है कि हम इसको ना छापें। कई लोग मूव कर गए डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पर और पीडीएफ के थ्रू लोगों से अपना संपर्क बनाने लगे, जैसा कि बड़े अखबारों ने या Vernacular के बड़े प्लेयर्स ने ये प्रयोग किया। इन सब के बारे में और ज़्यादा जानकारी लेने के लिए जब हम लोगों ने हॉकर्स की तरफ अपने आप को मोड़ा तो उन लोगों ने हमें यह बताया। सुनिए। ये लोधी रोड का सेंटर है। यहाँ पहले इतनी चहल पहल होती थी। क्या बात है, आजकल अखबार कम कर दिए?
अरे इतने ही आ रहे हैं, यही बहुत है।
कितने कितने अखबार कम हो गए आपके?
सारे कम हो गए, दस परसेंट रह गए बस।
कभी यहाँ पर इतनी भीड़ होती थी कि शायद कोई किसी को नमस्ते भी करता हो।
आपका नाम?
महेश मोंगिया।
महेश जी, ये लोधी रोड का सेंटर था, तो यहाँ पर कितने हॉकर्स आते थे और कितने अखबारें लगभग आपके हिसाब से?
हाँ जी। यहाँ पे तकरीबन पचास साठ हॉकर थे और तकरीबन यहाँ पे पच्चीस हज़ार पेपर आता था टोटल मिला के।
अब कितना आता है?
अब कुल मिला के यहाँ पे चार से पाँच हज़ार पेपर आते हैं बस।
लॉस बहुत है।
लॉस फिफ्टी सिक्सटी परसेंट लॉस है। ये तो अपने कस्टमर बचाने के लिए पेपर डाल रहे हैं, जेब से पैसा लग रहा है इस टाइम
ये तो ट्रेड बचाने के लिए काम चल रहा है, वैसे ट्रेड बचाने के लिए काम चल रहा है ये, बस ये ट्रेड बचा रहे हैं।
पेड़ बचाने के लिए सिर्फ।
पैसे भी नहीं मिल रहे। कस्टमर के पास जाओ तो पैसे पेपर ही बंद कर देते हैं वो लोग कि बंद ही कर दो।
ये सेंटर आपने कौन से साल में शुरू किया था?
मैं इसमें ये सेंटर तो सन सत्तर का बना हुआ है, मैं सन अस्सी में आया हूँ, मैं सेवेंटी नाइन में।
जब से आप हैं? अच्छा, आपको इसमें क्या भविष्य नजर आ रहा है?
भविष्य है कि अभी ठीक है, आगे अब समय सब खराब समय चल रहा है तो आगे फ्यूचर ब्राइट आकर सब ठीक ठाक होगा, पाँच छः महीने लगेंगे अभी।
यहाँ पहले ऐसे ढेर लगते थे, अब देख लो।
और अब
बाहर तो वापस आएगी बट लोग कस्टमर नहीं आएँगे इतने वापस। हंड्रेड परसेंट में से फिफ्टी परसेंट ही कस्टमर वापस आने वाले हैं।
तो जो लोगों ने पढ़ना बंद किया पेपर, वो वापस आ जाएँगे?
मुश्किल लगता है। आई थिंक उसमें से बहुत बहुत कवर होगा तो पच्चीस परसेंट से ज़्यादा नहीं कवर होगा।
अभी आपने सुना कि हॉकर्स कह रहे थे कि हम जो एक एक हज़ार पेपर बांट रहे थे एक एक एडिशन का, वह अब 100 कॉपी पे आ गया या 150 कॉपी पे आ गया है। इससे ज़्यादा पाठक नहीं लेना चाहते। जो यंग readers हैं वह तो पॉडकास्ट पे या डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पे चले गए हैं। उनको तो अब ऐप डाउन करते हैं और उनको पॉपअप में सारी खबर उसी टाइम आ जाती है। बाद में तो खबर तो पढ़ना है, वो तो एक स्टेल है। साथ ही मैं ये कहना चाहता हूँ साथियों कि किसी भी newspaper की जान जो होती है, बैकबोन जो होती है, फाइनेंसिस के अलावा उसकी क्रेडिबिलिटी होती है जो जर्नलिस्ट की वजह से आती है, जो कि उस newspaper का गेट कीपर होता है। पर बहुत जगह ये महसूस किया गया कि ब्रेकिंग न्यूज़ या घमासान हो रहा है प्रतियोगिता के अंदर कि मैं पहले खबर लाऊंगा, ऐसे में यह गेट कीपर उनके लिए बाधा बन रहा है, सिरदर्द बन रहा है। तो उन्होंने अपने ऐसे लोगों को रख दिया है जो अच्छे राइटर्स तो हैं और वह कट एंड पेस्ट या कॉपी करते हैं इंटरनेट से। ऐसे में फेक न्यूज़, मिस इन्फॉर्मेशन, डिसइंफॉर्मेशन का होना बनता है।
अगर ये होगा तो क्रेडिबिलिटी नाम की जो चीज़ है उस पेपर की चली जाएगी और सबसे पहले अगर कोई भागेगा तो वो एडवर्टाइज़र होगा, क्योंकि एडवर्टाइज़र एडवर्टाइजिंग एजेंसी के साथ बैठकर उन्हीं पेपर्स को सेलेक्ट करता है कि जिनके कहने से उनका सामान बिकेगा, क्रेडिबिलिटी बनेगी। सो लिहाजा उस newspaper का अगर उसकी क्रेडिबिलिटी नहीं होगी तो वो अपना विज्ञापन क्यों देगा। और अब तो कोरोना के दौर में तो ये हो गया कि उनका जब प्रोडक्टिव मार्केट में नहीं है तो वह newspaper में विज्ञापन क्यों देंगे, और उस newspaper में जो कि खुद भी पाठकों तक नहीं पहुंच रहा है, यानी कि newspaper भी बंद, एडवर्टाइज़र की प्रोडक्ट भी बंद। तो लिहाजा यह एक दूसरा नुकसान हमारा पब्लिशर झेल रहा है न्यूजपेपर इंडस्ट्री के अंदर। तो अगर ये दोनों ही कंपोनेंट उनके पास नहीं है तो मैं समझता हूँ कि अब वो समय आ गया है जब आपको नए-नए प्रयोग करने होंगे इस तरह की कोरोना की बहुत सारी लड़ाइयाँ लड़ने के लिए। उन्नीस सौ पचानवे के आसपास जब मैं इस तरह की एक ऑर्गेनाइजेशन का ऑफिस बेयरर था तो हम लोगों ने पहली बार एक रिसर्च स्टार्ट की थी, क्योंकि हमें अंदेशा था कि आने वाले समय में newspaper वर्सेस टीवी होगा। उस समय टीवी दूरदर्शन हुआ करता था। बाद में मधु त्रेहन ने जो अपना एक्सपेरिमेंट किया उसका नाम था न्यूज़ ट्रैक। ये पहला न्यूज़ चैनल था एक तरह से जो ऑफलाइन था। स्टेल न्यूज़ होने के बावजूद भी पाठकों में उसके प्रति रुचि थी। यह एक स्पार्क था जिसकी वजह से रिसर्च स्टार्ट हुई और पचानवे, छियानवे, सतानवे के अंदर धड़ाधड़ नए चैनल्स आने शुरू हुए। लेकिन न्यूज़पेपर इंडस्ट्री उसके लिए तैयार थी। एडवर्टाइज़र को वो समझा पाई, पाठकों को समझा पाई कि हम अलग हैं, हमारी विधा अलग है, जबकि इधर सिर्फ ब्रेकिंग न्यूज़ है और उसकी क्रेडिबिलिटी बड़ी ज़ीरो है। क्रेडिबिलिटी ज़ीरो है या नहीं है यह एक अलग विषय है, पर न्यूज़पेपर इंडस्ट्री सतर्क थी, सो अपने रेवेन्यू को और अपने पाठकों को बचा गई। पर उसके बाद में इस तरह का कोई रिसर्च मैंने नहीं देखा। तो हमें कोई ना कोई एक नया रिसर्च करना होगा जो ये तय करे कि कोरोना आए या किसी और तरह का बाहरी कंपटीशन, हम उसके लिए तैयार हैं। यही आने वाले समय में 2030 या 2050 के न्यूज़पेपर इंडस्ट्री को लीड करेगा। आपको मेरा कंटेंट पसंद आया, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। नमस्कार।